हेलो स्टूडेंट्स, सो आज हम लोग जो चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो है P block element. P block element के कंप्लीट करने से पहले अगर अभी तक आपने एस ब्लॉक जो और हाइड्रोजन जो जो दो चैप्टर हैं हमारे, मैंने वो कंप्लीट करवाया था आप लोगों को। So hydrogen and S block, अगर ये अभी तक आपने कंप्लीट नहीं किया है सो प्लीज़ पहले इसे जाके आपको कंप्लीट करना होगा, देन एंड ओनली देन आप इस चैप्टर को स्टडी करो, ठीक है। जैसे हमने वहाँ स्टडी किया था, इस पी ब्लॉक को क्विकली हम लोग कंप्लीट करेंगे। पी ब्लॉक जो है, पी ब्लॉक एलिमेंट्स आपको पता है पीरियोडिक टेबल में कहाँ होता है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये ग्रुप नंबर थर्टीन से लेके ग्रुप नंबर सेवनटीन तक, सॉरी एटीन तक जो होता है, this is called P block elements. So group thirteen to group eighteen are called P block elements, जिसमें क्लास इलेवन में आपका सिर्फ दो हैं, that is your boron and carbon family, सिर्फ ये क्लास इलेवन में है, ओके। और बाकी ये जो है ना from nitrogen, oxygen, fluor, then your fluorine family and noble gases, ये क्लास ट्वेल्व के सिलेबस में है, ठीक है। तो हमें सिर्फ दो ग्रुप के बारे में स्टडी करना है, पहला है बोरोन फैमिली, दूसरा है कार्बन फैमिली। मैंने आपको बताया था वहाँ पे कि किसी भी फैमिली को उसके जो पेरेंट्स हैं उसके नाम से बुलाया जाता है ना, उसी तरह जो पहला एलिमेंट है किसी ग्रुप का उसके नाम से वो फैमिली बन जाता है। तो ये बोरोन फैमिली, ये कार्बन फैमिली, ठीक है। तो हमें जो पढ़ना है, मैं एक बार क्विकली यहाँ लिख दूँ, group number thirteen and group number fourteen पढ़ना है। सो ग्रुप थर्टीन में कौन कौन है, मैंने आपको ट्रिक बताया था। ट्रिक क्या था, Bal Ganga Indira Tilak, short form remember रखने का। सो बाल गंगा इंदिरा तिलक ये हो गया। एंड ग्रुप फोर्टीन में होता है Charan Singh G S N P B, ये ट्रिक है याद रखने का फैमिली को, ठीक है ना। बाल गंगा इंदिरा तिलक क्लियर है, और ये Charan Singh ji S N P B, ये दो ग्रुप हमें पढ़ना है। और जैसा कि हमें पता है कि हम इसमें क्या-क्या स्टडी करते थे, आप लोगों को मैंने पढ़ाया था। सबसे पहले हम लोग आ जाते थे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से हमें आउटपुट पता चलता था इसका वैलेंसी, ठीक है। उसके साथ साथ हमें पता चलता था इनका ऑक्सीडेशन स्टेट। जस्ट आप एस ब्लॉक और हाइड्रोजन अगर पढ़े हो तो आपको ओवरऑल मैं थोड़ा बता दूं क्या पढ़ते थे हम लोग। फिर हम लोग इसके पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ को पढ़ते थे। Periodic properties, so periodic properties क्या क्या थे यहाँ पे, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में क्या क्या आता था? सबसे पहला होता था एटॉमिक एंड आयोनिक रेडियस, ठीक है, जो यहाँ आपको दिख रहा है। इसके अलावा हम लोग पढ़ते थे इसका आयोनाइजेशन पोटेंशियल और क्या पढ़ते थे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, शॉर्ट में लिखता हूँ, एंड इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। ये कुछ पीरियोडिक प्रॉपर्टीज है जो पढ़ते थे। एंड then इसका hydration enthalpy related anomalous behaviour, सब कुछ यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस यहाँ से बनने वाले हैं जो कार्बन फैमिली में कैटिनेशन होगा एंड then carbon का एलोट्रॉप के बारे में होगा, ये सब हम लोग यहाँ पे अलग से पढ़ेंगे। बाकी इन जनरल जो स्टडी है पीरियोडिक टेबल का वो सिमिलर है। तो जैसा आपको पता है पीरियोडिक टेबल में किसी पर्टिकुलर ग्रुप में ऊपर से नीचे अगर हम लोग जाते हैं तो उसका एटॉमिक रेडियस इंक्रीज करता है और उसका मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज करता है, है ना, ये हमें पता है। और इसका उल्टा क्या होता है, बाकी सारे पीरियोडिक प्रॉपर्टी जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, आयोनाइजेशन एंथैल्पी, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोल सकते हैं, और हम लोग इसका इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ये सारे जो होते हैं ऊपर से नीचे जाने से डिक्रीज करते हैं, उल्टा एटॉमिक रेडियस का, तो ये ऊपर की तरफ इंक्रीज करते हैं। और इसका रीज़न आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलो अब थोड़ा सा हम लोग और डिटेल्स में पढ़ते हैं, जैसे एक एक ग्रुप के बारे में। तो आपको पता है कि पी ब्लॉक एलिमेंट्स के लिए जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, ये आपको मैंने पढ़ाया था। So this is the general electronic configuration for P block, ठीक है, जिसमें ग्रुप 13 के लिए आपका क्या होगा, आप किसी भी एलिमेंट को ले लोगे तो समझ में आ जाएगा। तो यहाँ कुछ दिया हुआ है ऑलरेडी, तो यहाँ देख सकते हो आप बोरोन, ठीक है। सो बोरोन का क्या होगा, आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके देखो, वहीं से समझ में आ जाएगा आपको। बोरोन का एटॉमिक नंबर कितना होगा, जरा जल्दी बताओ। यस, सो अगर ये 5 हो तो हमारा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, one S two, two S two, then two P one. तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, सेकेंड ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके पास, 3 इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए क्या करना पड़ता होगा, इसके पास दो ऑप्शन है, या तो ये 5 इलेक्ट्रॉन बाहर से ले ले और टोटल 8 बना दे, जो कि डिफ़िकल्ट है। उससे आसान तरीका ये है कि ये तीनों इलेक्ट्रॉन को ये रिलीज़ करके बोरोन प्लस बना दे, 3 प्लस। सो ये करना ज़्यादा ईजी है। इसीलिए देखो बोरोन जो है इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री होता है, जितने ऊपर के तरफ के हैं। एल्यूमिनियम जो होता है उसका प्लस थ्री होता है। बाकी के सारे जो नीचे वाले मैटम हैं, गैलियम, इंडियम, थैलियम, इनका प्लस थ्री के साथ साथ प्लस वन भी होता है। और प्लस वन क्यों होता है, आप जब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो आप देखोगे due to shielding effect, due to Less occupied your T D and F block का जो इफेक्ट होगा, inner d orbital, inner f orbital, उनका शेल्डिंग इफेक्ट की वजह से plus one oxidation state also exist. Similarly carbon family में आप कार्बन का करके देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन छः होता है तो उसके आउटर मोस्ट में चार इलेक्ट्रॉन होगा। तो इसके पास दोनों ऑप्शन है, या तो चार इलेक्ट्रॉन ये गेन कर सकता है या चार इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है। अगर ये चार इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर माइनस फोर हो जाएगा, और अगर ये चार इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस फोर हो जाएगा। उसी तरह सिलिकॉन के लिए ये जनरली लूज ही करता है, सो सिलिकॉन के लिए प्लस फोर होता है, एंड बाकी सारे मेंबर के लिए प्लस फोर के साथ साथ प्लस टू भी हो सकता है। ये बाकी सारे क्लास ट्वेल्व के लिए हम लोग रहने दें, ये सारे हम लोग क्लास ट्वेल्व में डिटेल्स में पढ़ेंगे। So for the time being इस दोनों फैमिली को हम लोग साथ में लेके चलते हैं, ठीक है। तो हमें ऑक्सीडेशन नंबर पता चल गया इस फैमिली का। बोरोन फैमिली के लिए boron aluminium plus three, remaining are plus three plus one both. For carbon family carbon is anomalous plus four minus four both, but silicon is plus four, then germanium and tin lead S N P B are plus four and plus two both. ये याद रखना है आपको। तो ग्रुप, अ, थर्टीन एलिमेंट जो है इसको हम लोग डिटेल में थोड़ा अगर पढ़ें तो आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिख रहा होगा आपके स्क्रीन पे। यहाँ पे सारे एलिमेंट का एटॉमिक नंबर और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिया हुआ है। मैंने पहले ही आप लोगों को बता दिया था कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना कैसे होता है और अगर आप चाहो तो कैसे आराम से एटॉमिक नंबर पता कर सकते हो। सो ये मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे प्लस एट करते हैं पहली बार, दूसरी बार अभी आपको पता होना चाहिए कौन सा ग्रुप में जा रहा है, तो ये प्लस एटीन हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, प्लस एटीन करना होगा and then plus thirty two करना होगा। This is the way you remember the element as well as their atomic number, and if you know atomic number just go ahead and find out its electronic configuration. So देख सकते हो यहाँ पे सेकेंड ऑर्बिट है, ठीक है, से ग्रुप टू, पीरियड टू में है ये, और यहाँ तीन इलेक्ट्रॉन्स है इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, और यहाँ पर भी देख सकते हो इसका थर्ड है, यहाँ भी तीन इलेक्ट्रॉन होगा, हर जगह तीन इलेक्ट्रॉन होगा आउटर मोस्ट ऑर्बिट, ठीक है। यहाँ फिफ्थ आउटर मोस्ट है, यहाँ सिक्स्थ आउटर मोस्ट। लेकिन आप देख सकते हो गैलियम इंडियम थैलियम में डी आ जा रहा है, एस फोर से पहले डी आ जा रहा है, थ्री डी ऑर्बिटल आ जा रहा है, तो इसको हम लोग कहते हैं inner d orbital, inner d orbital. उसी तरह आप देख सकते हो यहाँ पर भी, यहाँ पे इनर डी ऑर्बिटल आ जा रहा है, this four d is called inner d orbital.
और यहाँ पर inner F as well as inner D दोनों हैं, inner F orbital and inner D orbital, ये दोनों हैं। सो ये इनर डी ऑर्बिटल होने के वजह से वेरिएबल वैलेंसी हो जाता है, कोवैलेंसी जिसे हम लोग कहते थे, और साथ ही साथ डी एल ब्लॉक पहले है तो इसका शेल्डिंग इफेक्ट के वजह से भी सिर्फ पी का एक इलेक्ट्रॉन रिमूव होता है। सो इसके लिए इसका एक प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, यहाँ यहाँ, ओके। बाकी कहीं पे प्लस वन नहीं, इनके लिए ये तीनों इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेंगे। So plus three oxidation state for them, okay, and for remaining it is plus three plus plus one both, plus three भी होगा प्लस वन भी होगा, ठीक है। सो इसका ऑकरेंस देख सकते हो आप, बोरोन का ऑकरेंस यहाँ पे बताया गया है। Just it is for your sake of your knowledge, please keep in mind. So here borax जो होता है ये बस आप देख लेना, ये याद रखने की चीज़ है। Borax, then your calamite, calamite sorry, bauxite aluminium के लिए, एंड कोरोंडम, माइका, ये कुछ इंपॉर्टेंट इसके, एंड क्रायोलाइट ऑब्वियसली, ये कुछ इंपॉर्टेंट सोर्स है जहाँ से हम लोग बॉक्साइट और एल्यूमिनियम को हम लोग सेपरेट करते, एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। इतना डिटेल्स में इन सबको नहीं पढ़ना है, हम लोग क्वेश्चन आंसर थोड़ी देर बाद कंप्लीट करेंगे। बस एक बार क्विकली हम लोग इसका पीरियोडिक प्रॉपर्टीज देखते चलते हैं। सो ये, अ, ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स के पीरियोडिक प्रॉपर्टी देखो, एटॉमिक नंबर के साथ एटॉमिक मास ऑब्वियसली इंक्रीज करेगा, एटॉमिक रेडियस यहाँ से हमें देखना है, आयोनिक रेडियस। तो एटॉमिक रेडियस जितना हम लोग नीचे जाते हैं उतना ही एटॉमिक रेडियस क्या होना चाहिए, इंक्रीज करना चाहिए। That is the truth, क्योंकि हमारा number of orbit, number of shells increase कर जा रहा है, सो this will happen, ठीक है। यहाँ पे कहीं एनामोलस बिहेवियर दिख रहा है। सो बोरोन का 85 है, एल्यूमिनियम का 143 है, गैलियम का उससे छोटा हो जा रहा है, then indium and this, so this is increasing here. यहाँ पे एक एनामोलस बिहेवियर है, and, uh, why it is so, we have to check it, okay, we have to check it. But ionic radius follow the order, just look, ionic radius ये प्लस थ्री है, मतलब ऐसा बोल सकते हैं हम लोग B three plus, A L three plus, G A three plus, okay. So this is about the ionic radius. जब हम लोग कहते हैं तो इस तरीके से लिखते हैं प्लस थ्री, और एटॉमिक रेडियस जब हम लोग लिखते हैं तो ओनली एटम के फॉर्म में लिखते हैं। इसका उल्टा होना चाहिए आयोनाइजेशन इंथैल्पी के लिए, जो उल्टा होता है जितना हम लोग नीचे जाएँगे डिक्रीज करना चाहिए, ठीक है, because ionization enthalpy हम लोग जितना नीचे की तरफ जाएँगे साइज बड़ा होगा, आयोनाइजेशन इंथैल्पी कम होना चाहिए। बट इसका रिवर्स में हम लोग को देखने मिलता है कि इसमें सबसे कम आयोनाइजेशन इंथैल्पी है इंडियम का, एंड then है एल्यूमिनियम का। So this is very interesting, it is experimental datas under different conditions, okay, is taken. So इसको हम लोग थोड़ा डिटेल में बाद में देखेंगे। तो यहाँ कुछ पीरियोडिक प्रॉपर्टी है जिसको आप देख सकते हो बाद में, ये नोट्स आपको मिल जाएगा ऑब्वियसली। ओके, सो बहुत सिंपली से इसको हम लोग फटाफट कंप्लीट करते हैं। देखो एटॉमिक रेडियस के बारे में जो मैंने कहा वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, that atomic radius ऊपर से नीचे जाने से डिक्रीज करेगा, इंक्रीज करेगा सॉरी। और यहाँ पर एक एक्सेप्शन है जो प्रैक्टिकली देखा जाता है कि atomic radius of aluminium is slightly more than gallium, and this is why this happen. You have to, uh, keep in mind because ये जो हम लोग मेज़र करते हैं ना एटॉमिक रेडियस, ये एवरेज एटॉमिक रेडियस मेज़र किया जाता है जब वो मेटालिक बॉन्ड बनाते हैं, जैसे एल्यूमिनियम का मेटल है ये। ओके, सो क्या किया जाता है, इनका ऑन एन एवरेज निकाला जाता है और उस तरीके से हम लोग इसका एटॉमिक रेडियस निकालते हैं। यहाँ पर, uh, because of spacing, because of void formation, इन सब की वजह से ये थोड़ा सा चेंज आता है। ओके, आयोनाइजेशन इंथैल्पी के बारे में आप, uh, समझ सकते हो that ionization enthalpy of, uh, group 13 element are less than that of corresponding alkaline earth metal. अगर इसके पड़ोसी वाले से मेजर करो, मतलब यहाँ पे ग्रुप 2 था ना, इसके पड़ोसी वाला ग्रुप 2, और ये हो जाता है बीच में डी ब्लॉक आ जाता है ग्रुप 13। ठीक है, तो हम लोग जैसे लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो आयोनाइजेशन इंथैल्पी क्या होता है, आयोनाइजेशन एनर्जी और ionization potential left to right अगर हम लोग जाएंगे सो क्या होना चाहिए, it should be decreased और इंक्रीज। आयोनाइजेशन इंथैल्पी लेफ्ट से राइट जाने से क्या होना चाहिए, आयोनाइजेशन इंथैल्पी डिक्रीज होना चाहिए। Why? Because of effective nuclear charge. Okay, तो ये चीज़ यहाँ पर दिया हुआ है। ओके then, तो हम लोग क्वेश्चन आंसर वाइज ही करते हैं क्योंकि डिटेल्स में अगर पढ़ाने जाऊंगा तो बहुत बड़ा लेक्चर हो जाएगा। सो, पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन में है कि discuss the pattern of variation of oxidation state from for group 13 element boron to thallium and then for carbon to lead. तो आपको पता है बोरोन फैमिली के बारे में, इसके बारे में बताने की जरूरत नहीं है। ग्रुप 13 का आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसा होता है, तो इसमें मोस्ट स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट ऐसा होना चाहिए था, लेकिन ये किसमें किसमें होता है आपका, बोरोन में और एल्यूमिनियम में होता है। बाकी के सारे मेंबर में plus one oxidation state extra होता है। और इसका रीज़न आपको पता है, because of inert pair effect. तो देखो यहाँ पर ये लिखा हुआ है The remaining element that is gallium, indium, thallium shows both plus 1 and plus 3 oxidation state. On moving down the group, the plus 1 state become more stable. मतलब थैलियम के केस में सबसे ज़्यादा जो स्टेबल स्टेट होगा वो प्लस वन होगा, ना कि प्लस थ्री होगा। For example thallium plus one is more stable than thallium plus three. This is because, ऐसा क्यों हुआ? This is because the inert pair effect. याद रखोगे, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Why this happen? This is because of inert pair effect. यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, why plus one oxidation state of thallium is more stable than plus 3 oxidation state? Your answer is this is because of inert pair effect. The two electron present in the S cells are strongly attracted by the nucleus and so do not participate in bonding. This inert pair effect become more and more predominant on moving down the group. Hence gallium plus 1 is unstable, indium plus 1 is fairly stable, but TL thallium plus 1 is very very stable. याद रहेगा क्या है इनर्ट पेयर इफेक्ट? जितना आप नीचे की तरफ जाओगे उसका एस सेल जो होगा वो न्यूक्लियस से ज़्यादा अट्रैक्टेड हो जाएगा, इसीलिए वो एग्जिट नहीं कर पाएगा, ठीक है। जबकि पी जो है वो फ्री है और वो बाहर निकल जाएगा। यहाँ देखो ये पी बाहर निकल जाएगा, ये एस जो है ये स्ट्रांगली अट्रैक्ट हो जाएगा और जिसके वजह से ये बाहर नहीं जा पाएगा, जिसके वजह से सिर्फ plus one oxidation state exist करेगा। इस इफेक्ट को कहा जाता है inert pair effect. I hope clear. जैसे आपने ग्रुप 13 को पढ़ा ना, ग्रुप 14 भी वैसे ही है। कुछ भी यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं करना, जस्ट ध्यान से देखिए। या तो यहाँ पर आप देख सकते हो कार्बन फैमिली के लिए आपको पता ही है, कार्बन का प्लस फोर भी होता है और माइनस फोर भी होता है, यहाँ मिसिंग है। और सिलिकॉन के लिए प्लस फोर होता है और बाकी मेंबर के लिए प्लस टू और प्लस फोर दोनों होते हैं। तो प्लस टू जितना हम लोग नीचे जाएँगे उतना प्लस टू ज़्यादा स्टेबल होता होगा ना, जैसे इसमें प्लस वन होता था। और रीज़न वही है, देखो ये एन एस टू जो है ये बाहर नहीं आना चाहेगा, ठीक है, जितना आप नीचे जाओगे, और ये एन पी टू बाहर आ जाएगा, इसके वजह से प्लस टू ज़्यादा स्टेबल होने लगा है जितना हम लोग नीचे जाने जाएँगे। और इसका भी वही कॉन्सेप्ट है, why this happen, because of inert pair effect. Clear हुआ दोनों फैमिली का ऑक्सीडेशन नंबर क्लियर हुआ या नहीं? Okay, thank you. Okay, next problem देख लेते हैं। सेकेंड क्वेश्चन जो है, how can you explain higher stability of B C L three as compare to T L C L three? Okay, it is very easy, बस प्रीवियस क्वेश्चन है।
बी के लिए plus three oxidation state exist करता है, एज ए रिजल्ट ये बी सी एल थ्री बनाएगा। लेकिन टी एल के लिए दोनों स्टेट एग्जिस्ट करता था, plus one and plus three, लेकिन टी एल के केस में प्लस वन जो है ये मोर स्टेबल है, ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये लेस स्टेबल है। अभी अभी हमने पढ़ा ना, एज ए रिजल्ट टी एल जो है वो सी एल थ्री जो बनाएगा वो लेस स्टेबल होगा, और यही इसका आंसर है। तो इसको आप पढ़ सकते हो, यही लिखा हुआ है यहाँ पर। दूसरा क्वेश्चन आ जाओ, next third question, why does boron trifluoride B C L three behave as a Lewis acid? So Lewis acid का कॉन्सेप्ट क्या था? लुईस एसिड का कॉन्सेप्ट था electron pair acceptor is act as Lewis acid. जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती थी वो लुईस एसिड की तरह बिहेव करता था। और अगर इसका आप स्ट्रक्चर बना के देखोगे बोरोन का बी सी एल थ्री, तो इसके जो सेंट्रल में एलिमेंट है इसके पास कितने सारे इलेक्ट्रॉन हैं? छः इलेक्ट्रॉन हैं, which is less than eight electron, मतलब सेंट्रल एटम जो है वो बिलो ऑक्टेट है। पढ़ाया था मैंने आप लोगों को केमिकल बॉन्डिंग में। So central atom is below octet, which means that it has in less amount of electron present as required by octet rule. Hence it act as a acceptor of electron. Therefore it act as a Lewis acid. Can I repeat? इसके सेंटर में जो बोरोन एटम है उसके पास बिलो ऑक्टेट कॉन्फ़िगरेशन है, इसीलिए इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्टर की तरह बिहेव करेगा और इसीलिए ये लुईस एसिड की तरह बिहेव करेगा। I hope ये दोनों क्वेश्चंस भी समझ में आए होंगे। ये देख सकते हो आप लोग इसका स्ट्रक्चर और ये पूरा डेफिनेशन जो है यहाँ पर दिया हुआ है। सो I don't think किसी को कोई डाउट हुआ होगा इसमें। अगर आपको डाउट होता है प्लीज़ मुझे नॉक कर सकते हो। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये केमिकल रिएक्शन के ऊपर है या केमिकल प्रॉपर्टी के ऊपर। तो दो कंपाउंड लिया गया है, बोरोन फैमिली का क्लोराइड लिया गया है बी सी एल थ्री और क्लोरीन का क्लोराइड लिया गया है सी सी एल फोर। और पूछा जा रहा है कि how will they behave with water and justify your answer. So, uh, boron जो है बी सी एल थ्री ये लुईस एसिड की तरह बिहेव करता है। तो ये लुईस एसिड की तरह अगर बिहेव करता है तो हमें क्या पता है acid is a acceptor of electron. तो जैसे ही ये वाटर के साथ रिएक्ट करेगा ये रीडली अंडरगो हाइड्रोलाइसिस में चला जाएगा। तो इसका हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा और ये बना देगा H C L plus boric acid B O H whole thrice. जबकि सी सी एल फोर जो है ये कंप्लीटली रेजिस्टेंट टू हाइड्रोलाइसिस है क्योंकि ये कंप्लीटली नॉन पोलर है। मैंने पढ़ाया था आप लोगों को बहुत बार।
But that CCl4 is a non polar solvent, और नॉन पोलर सॉल्वेंट एक नॉन पोलर सॉल्वेंट में ही डिजॉल्व होता है। तो यहाँ तो ये हाइड्रोलाइसिस हुआ नहीं इसका, ठीक है, नॉन पोलर नेचर होने की वजह से, और कार्बन इसमें आठ आठ इलेक्ट्रॉन है तो ये स्टेबल है, बिलो ऑक्टेट नहीं है। So carbon does not have any vacant orbital, look here, hence it cannot accept electron from water to form intermediate. This CCl4 water mix they form separate. मतलब ये अगर मिक्स किया जाए तो CCl4 अपना अलग बहता रहेगा और वाटर अपना अलग बहता रहेगा। So there is a no reaction. I hope ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, this is your, is boric acid is a protic acid और not? Explain. So boric acid is not a protic acid, it is a weak monobasic acid. ठीक है, ये क्या है? It is a weak monobasic acid which behave as a Lewis acid, it is not a protic acid. ठीक है, प्रोटिक एसिड वो होता है जो किसी को आप छोड़ दो तो आराम से H plus release करता रहता है, जैसे H two S O four है ना, एच सी एल वगैरह है। लेकिन ये एक वीक मोनोबेसिक एसिड होता है जिसको अगर वाटर के साथ अगर ट्रीट आप करोगे तो ये ऐसा कुछ बना के H plus release करने टाइप का दे सकता है, लेकिन ऐसे जनरली ये नहीं करता है। It behave as an acid by accepting a pair of electron from O H minus ion. So this is your answer. Next question again, what happen, explain what happens when boric acid is heated. Boric acid को अगर हीट किया जाएगा तो क्या होगा, यह है क्वेश्चन। सो बोरिक एसिड को अगर आप हीट करोगे तो क्या होगा? So on heating orthoboric acid, so this will be not a boric acid, orthoboric acid question होना चाहिए। At 370 Kelvin और above it changes to metaboric acid HBO2. On further heating it yield boric oxide B2O3. ठीक है, so this will be your reaction, please keep in mind. Next question देखते हैं, describe the shape of BF3 and BH4 minus, uh, ion और compound, assign the hybridization of the boron in this cases. So BF3 का स्ट्रक्चर तो आपको पता है। सो बोरोन का आप स्ट्रक्चर बनाने से पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि कभी भी अगर आपको स्ट्रक्चर बनाना पड़े, सो मैंने हमेशा कहा है before writing structure go through the first of all your electronic configuration. So boron का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर देना one S two, two S two, two P one, and fluorine का कर देना one S two, two S two, then your two P five.
या सो आप देख सकते हो कि इसके पी का जो शेल होगा, पी में अगर हम लोग भरे ऐसे तो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है और दो खाली है, वही चीज़ यहाँ दिखाया है। तो एक एस ऑर्बिट बना लेगा, दूसरा आपका ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके इधर जाएगा, तो एक एस में बनेगा और दो पी में बन जाएगा इसका, और एक पी ऑर्बिटल खाली रह जाएगा। So this is your P orbital which is empty, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनेगा। बी एफ फोर माइनस का आप करने जाओगे, बी एच फोर माइनस, तो इसमें क्या हो रहा है, एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन आ रहा है जिसके वजह से इसका स्ट्रक्चर एस पी थ्री हो जाएगा। यहाँ पर तो इसका एस पी पी होगा तो इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू हो जा रहा है। So it is a planar structure. और इसका बॉन्ड एंगल क्या होगा आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ बॉन्ड एंगल आप सिंपली देख सकते हो 120 डिग्री। लेकिन ये जो हो जाएगा इस केस में डिस्टॉर्टेड एस पी थ्री स्ट्रक्चर बन जाएगा और इसका बॉन्ड एंगल अप्रॉक्सीमेटली 109.28 के आसपास होना चाहिए। So this is the difference between their structures according to hybridization. Next question is write reaction to justify amphoteric nature of aluminium. Okay, so you know about the amphoteric nature where it behaves as both acidic as well as basic. So how to justify anything when it is behave as acidic as well as basic? तो इसके लिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसको एसिड के साथ रिएक्ट करवाइए, बेस के साथ भी रिएक्ट करवाइए। एसिड के साथ आप जब रिएक्ट कराएँगे तो सॉल्ट एंड वाटर बनाएगा, बेस के साथ रिएक्ट कराएँगे तो भी सॉल्ट एंड वाटर बनाएगा। So that will be a behaviour of a amphoteric substance. So let's see, यहाँ पे वही लिखा है, substance called amphoteric if it display characteristics of both acid and base, aluminium dissolve in both acid and base, so amphoteric behaviour. इसके लिए हमें एक रिएक्शन देखना चाहिए। तो ये रहा वो रिएक्शन। तो यहाँ आप देख सकते हो एल्यूमिनियम को एसिड के साथ बिहेव किया जाएगा तो भी ये सॉल्ट बनाएगा, एल्यूमिनियम इसका इसको इस फॉर्म में लिखा गया है, और जब बेस के साथ बिहेव कर रहा है तो भी ये कॉम्प्लेक्स सॉल्ट बना रहा है। So it is a behaviour of a acid as well as basic. Next question है, what are the electron deficient compound. Electron deficient compound उन्हें कहते हैं जिनके सेंट्रल एटम में number of electron less than 8 हो। सो जैसे कि यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 6 है तो ये बिलो ऑक्टेट कंपाउंड है या इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट कंपाउंड है, ठीक है। Are B C L three and S I C L four are electron deficient compound? No. B C L three है, yes, but C S I C L four no. इसका आप लुईस डॉट स्ट्रक्चर बना के देख लो, एस आई के पास 4 क्लोरीन होने से इसके पास 8 इलेक्ट्रॉन हो जा रहा है, सो इट इज नॉट। तो यही चीज़ यहाँ पर आपको देखने मिलेगा। So B C L three is an approximate example of electron deficient, ये रहा, but electronic configuration this indicate that 4 valence electron, so this is not electron deficient. आप चाहो तो स्ट्रक्चर बना देना दोनों का, ओके, स्ट्रक्चर बना देना।
Good practice to write with structure. So next question, that write the resonating structure or resonance structure of CO3 2 minus and H, uh, CO3 minus. So ये सब तो हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है ना, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वगैरह जब हम लोग पढ़ रहे थे। सो ये रहा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, देख सकते हो आप क्लियरली। सी ओ थ्री माइनस में एक माइनस जो यहाँ पर है ये शेयर हो जाता है। ये आप ऑलरेडी, ऑलरेडी मैंने ये रेफरेंस के तौर पे दे दे रहा हूँ आपको, ये ऑलरेडी पता होना चाहिए। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमने बहुत टाइम लेके बताया। Okay, so the next question is what is the state of hybridization of carbon in C O three two minus, diamond and graphite. So ये सारे क्वेश्चंस देखो घुमा फिरा के पूछे जा रहे हैं, ये हमने केमिकल बॉन्डिंग में ऑलरेडी पढ़ लिया है। और आप लोगों को मैंने चार स्पीसीज के लिए रेजोनेटिंग हाइब्रिडाइजेशन का फॉर्मूला बताया था। आप चाहो तो उस हाइब्रिडाइजेशन के फॉर्मूला से निकाल सकते हो या फिर इसका स्ट्रक्चर बना सकते हो जो यहाँ पर दिख रहा है आपको। एंड then यहाँ पे कार्बन का निकालना है तो कार्बन के बगल के एटम्स को काउंट करते थे ना हम, तो आपके ये एस बिहेव करेगा, ये पी बिहेव करेगा, ये पी बिहेव करेगा। सो ओवरऑल इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू हो जाएगा। पढ़ाया था मैंने, डायमंड में सारे फिक्स्ड होते हैं, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड हो जाता है ये, और ग्रेफाइट में एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड हो जाता है, इसका एक ऑर्बिट फ्री होता है, ठीक है। सो ये कुछ बेसिक, अ, स्ट्रक्चर्स हैं जो स्ट्रक्चर देख के आपको हाइब्रिडाइजेशन निकालना आना चाहिए। सो ये रेफरेंस के तौर पे मैं दे दूंगा, आप इसको रीड कर। वेल, एग्जाम में जो बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये डायमंड और ग्रेफाइट में क्या डिफरेंस होता है, आपको पता होना चाहिए कि डायमंड को हार्डेस्ट मेटल कहा जाता है, बहुत हार्ड होता है, और ये सॉफ्ट होता है। इतना सॉफ्ट होता है कि इसे पेंसिल के निप पे लगाया जाता है कि हम लोग इसको कागज़ के ऊपर जरा सा घसते हैं तो निकल जाता है। इसके अलावा इसको एज ए ल्यूब्रिकेंट के तौर पे मशीनरी में यूज़ किया जाता है, मशीन्स के भीतर में लगा दिया जाता है स्लिपरी एजेंट के तौर पे। तो ऐसा क्यों होता है? इसका मेन रीज़न तो ये है हाइब्रिडाइजेशन। इसमें सारे कार्बन एटम एक दूसरे से बहुत स्ट्रांगली अटैच्ड हो जाते हैं एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होके, जबकि यहाँ पर एक इसका हाथ खाली ही छूट जाता है। इसका तो वैलेंसी चार है लेकिन इसके तीन ही हाथ ऑक्यूपाइड होते हैं, एक खाली होता है, और ये लेयर बाय लेयर एक दूसरे के ऊपर बैठे रहते हैं। तो एक लेयर हटते जाता है, उसके नीचे दूसरा लेयर होता है, तीसरा लेयर होता है, तो this is a layered structure. जबकि ये जो है ये क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है, जिसके वजह से डायमंड जो है वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होता है, जबकि ग्रेफाइट जो है वो एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड होता है।
तो वही चीज़ यहाँ लिखा है, तो टेट्राहेड्रल यूनिट हो जाएगा, ये प्लेनर ज्योमेट्री बन जाएगा। यहाँ बॉन्ड लेंथ जो कार्बन कार्बन में होता है वो 154 पिकोमीटर के आसपास होता है, जबकि यहाँ कार्बन कार्बन का बॉन्ड उससे छोटा होता है, बट फिर भी ये जल्दी टूट जाता है। ठीक है, ये कोवेलेंट का एक नेटवर्क बना जाता है, एक दूसरे के साथ जुड़ा रहता है। जैसे ये कार्बन ना, देखो कार्ब ग्रेफाइट कैसा होता है, ऐसा हुआ, फिर ये फिर किसी कार्बन से जुड़ा है, फिर ये किसी कार्बन से जुड़ा है ऐसे, फिर ये किसी कार्बन से जुड़ा है, इस तरीके से ये पूरा नेटवर्क बना देता है डायमंड, इसलिए स्ट्रांग हो जाता है। जबकि ये लेयर बाय लेयर होता है, यहाँ पे ये कार्बन का अलग-अलग लेयर ऐसे बनते जाएँगे, फिर नीचे एक ऐसा लेयर रहेगा, और ये लेयर आपस में अटैच नहीं होते, इसीलिए इजीली सेपरेट हो जाते हैं। यहाँ पर एक इसका इलेक्ट्रॉन फ्री रह जाता है ग्रेफाइट में, जो कि फ्री में आसानी से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने लगता है, जबकि डायमंड में कोई भी इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं है, सब टेट्राहेड्रली पैक्ड हैं, जिसके वजह से यहाँ पर ये इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है। तो ये कुछ पीरियोडिक, ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं डायमंड और ग्रेफाइट में, ये आपको पता होना चाहिए, और आपको एक टर्म भी पता होना चाहिए which is called allotrope. So allotrope उसे कहते हैं अगर कोई एक एलिमेंट अलग-अलग फॉर्म में एग्जिस्ट करता है तो उसे हम एलोट्रॉप कहते हैं, और इस फेनोमेना को एलोट्रॉपी कहते हैं। तो कार्बन का बहुत सारा एलोट्रॉप्स होता है। कार्बन का पहला जो फेमस एलोट्रॉप है वो है डायमंड, दूसरा जो फेमस एलोट्रॉप है वो ग्रेफाइट, इसके अलावा भी होता है C sixty which is a fluorine, ठीक है, बकी बॉल, ये सारे जो है कार्बन के डिफरेंट डिफरेंट एलोट्रॉप्स हैं, और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं एग्जाम में। सो इसको आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। ओके, सो ये क्वेश्चन आप लोगों को एज अ होमवर्क मैं दे के जा रहा हूँ, इसको आप कंप्लीटली सॉल्व करना। और नेक्स्ट क्लास हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में इस पूरे चैप्टर के सारे क्वेश्चंस को जो बाकी बचे हुए हैं उनको कवर करेंगे हम लोग। सो ये क्वेश्चन है, rationalise the given statement and give chemical reaction. Lead two chloride react with chlorine to give lead C L four. देखो ये टू और फोर जो लिखा रहता है ये इसका ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, ठीक है, इसका मतलब ये होगा P B C L two, ठीक है, लीड टू क्लोराइड का मतलब ये, और लीड फोर क्लोराइड मतलब P B C L four. It's like this, highly unstable towards heat. ऐसा इसलिए होगा, अभी आपको पता ही था ना, लीड हम लोग जितना नीचे आएँगे उतना plus four oxidation state less stable हो जाएगा और plus two oxidation state more stable हो जाएगा। ये हमने अभी अभी पढ़ा था ना, तो ये ऑक्सीडेशन स्टेट का क्वेश्चन है, सिंपल सा। Lead is known, uh, known not to form an iodide, iodide नहीं बना पाता है। Again this is periodic property, large size, low ionization enthalpy and so and forth. So this is all about today's class. If you face any difficulties, please let me know. Thank you very much.